मनुश्री ये भालू बनी हुई है।
और ये भालू से घूम रही है। वो खड़े सामने, उधर खड़े हैं।
जी तो हम साढ़े दस बजे पहुंच चुके हैं जहां पर हमको पहुंचना था।
तो सो ए व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है Manushri vlogs पर। देख रहे हो आप न्यू व्लॉग। जी हाँ, तो कल मैंने इसी जगह व्लॉग छोड़ा था, तो अब दोबारा से यहीं से ही व्लॉग स्टार्ट कर चुके हैं। और इधर में आप देख सकते हैं सभी लोग नाश्ता करने में लगे हुए हैं। बर्फ़ी, लड्डू, मठरी वठरी सब पकौड़े वकौड़े सब चल रहे हैं और देख सकते हैं सभी इंजॉय कर रहे हैं। अब यहाँ से हम करते हैं कंटिन्यू व्लॉग आज का। और ये देखिए छोटा बेबी और ये मम्मी लगी पड़ी हैं। ये देखिए सभी इंजॉय कर रहे हैं, मज़े ले रहे हैं। ठीक है, आज हम करते हैं कंटिन्यू व्लॉग। तो चलिए व्लॉग देखते हैं। ये खड़े हैं हमारे इलेक्शन में
हाँ, इसकी वीडियो बनाते हैं। नेता चल, नेता बन के दिखाएंगे, नेता की एक्टिंग कर, मुझे वोट दो, हमसे तुझे वोट मांगना,
नेताजी, एक बार हाथ जोड़ के दिखाइए,
हाँ हाँ, मतलब आप आप ऐसे एक्ट करो कि आप एक नेता हो और आपको पब्लिक से वोट मांगना है, तो क्या बोलोगे आप?
नेता वोट मांगना।
बताइए क्या बोलेंगे।
मेरे प्यारे भाइयों बहनों और उनकी छोटी बहनों, मुझे वोट चाहिए।
अच्छा,
मैं गांव में सरकारी स्कूल, पानी की टंकी, नहर सब बनवाऊंगा।
नहीं ऐसे फिर छोड़ना थोड़ी ना है।
हाँ।
एंडिंग कैसे करनी?
छोड़ना नहीं है, इतनी सी स्पीच पे कोई नहीं देगा, चप्पल आएंगी आगे से उड़ती हुई।
फिर ये हमसे पूछेगा क्या आप इसको वोट देंगे? चल पूछ।
क्या आप मुझको वोट देंगे?
नहीं नहीं, ये मुझसे पूछेगा, मैं फिर बताऊंगा।
क्या आप इसको वोट देना चाहेंगे?
मैं इसको वोट तब दूंगा जब ये हमारे गांव का विकास करे।
हम्म,
कहाँ विकास है? देखो कितनी गंदगी पड़ी हुई है, मिट्टी पड़ी है, क्या विकास है?
कर ये देख मिट्टी पड़ी है इधर, आरसीसी करवाओ इसे।
आप बताओ क्या करवाओगे हमारे लिए?
जेसीबी खुदवाऊंगा।
जेसीबी खुदवाओगे? जेसीबी खुदवा के यहाँ स्विमिंग पूल बनवाओगे? फिर तो हम वोट देंगे।
फिर देखे दो स्विमिंग पूल वहाँ पे उनके लिए बनवाने हैं। और जैसे कि आप ये देख सकते हैं हमारे यहाँ गांव में ऐसी बैल बुग्गी चलती है, इसे बुग्गी कहते हैं। इसमें आगे कटरा बांधा जाता है और पीछे हम सामान लोड करके चले आते हैं। और ये गांव से गन्ने के पत्ते भर के ला रहे हैं। देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लगता है यार, इसे राइड करने में बड़ा मज़ा आता है जब हल्के हल्के हिलती है और हल्के हल्के चलती है, बहुत ही मज़ा आता है।
फ्रेंड्स, ये वही थाली है जिससे हमारी ननद अपने भाई का, भतीजों का, भाभियों का, सभी का स्वागत करने वाली हैं, सभी की आरती उतारने वाली हैं। आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं ये सुंदर सी क्लिप, आप सभी एंजॉय कीजिएगा। इसमें सभी हमारे परिवार वाले हैं, जिसमें बड़े छोटे सभी लोग जितने भी परिवार से गए हुए हैं सभी लोग अपनी आरती उतरवाएंगे। यहाँ पर एक एक करके सभी लोग इस चौकी पर आएंगे। ये हमारी ननद हैं जिनके बेटे की है शादी। हम लोग आए हैं यहाँ पर भात भरने के लिए। इनका जो वो पड़ती है, घर पड़ता है वहाँ पर, ये पड़ता है अमरोहा से और नौगावा, नौगावा जगह पड़ती है अमरोहा में, उसी के पास है उनका घर। और ये फार्म हाउस बना हुआ है। इन्होंने लगभग एक एकड़ में पूरा मकान बनाया हुआ है अपना, उसमें पूरा कवर किया हुआ है। और ये बहुत ही सुंदर जगह बनी हुई है। इसमें एक एक करके सभी हमारे परिवार के जितने भी इनकी दीदी के मतलब यानी कि हमारी ननद के जितने भी भाई हैं, भतीजे हैं, भाभियाँ हैं, बच्चे हैं, सभी लोग आरती उतरवाएंगे। और गिफ्ट के तौर पर जो भी उन्हें देना होता है वो दिया जाता है। और वो उधर से एक नारियल और बताशे एक जगह मतलब पैक करके वो वापस देती हैं। ये एक बहुत ही सुंदर रस्म होती है शादी में। भाती और बाराती ये दोनों विशेष महत्व दिया जाता है इन दोनों को। जैसे कि शादी में सबसे मेन किन को माना जाता है, बारातियों को माना जाता है। बिल्कुल उसी तरह से भातियों का भी स्वागत सत्कार किया जाता है हमारे यहाँ। और Bijnor में, यूपी में ये प्रथा सब जगह है। ये मेरे देवर जेठ सब लोग एक एक करके आते जा रहे हैं। सब लोग चौकी पे आएंगे, आरती करवाएंगे और अपनी बहन को गिफ्ट के तौर पर देंगे। और बहन उनको नारियल देगी, गोला देगी और उसमें बताशे डाल के देगी। ये हमारी दूसरी ननद है, यानी कि इनकी छोटी बहन है। ये बड़ी हैं सबसे परिवार में। ये हमारे जो नंद का जो रिश्ता होता है ना, परिवार में जो नंदें होती हैं उनमें सबसे बड़ी हैं ये। उनके बेटे की शादी है तो सभी में बहुत बड़ा उत्साह है इस समय। सब सभी पूरा परिवार एक एक करके खुशी खुशी अपना आरती करवा रहा है। आपके यहाँ किस तरह से मनाया जाता है ये, कोई ना कोई रस्म तो आपके यहाँ भी होती होगी, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये मैं भी आ चुकी हूँ आरती करवाने के लिए, सभी लोग आए हैं।
और अगर हम किसी शादी में अटेंड करने के लिए जाते हैं तो गेस्ट के तौर पे तो जाते ही हैं, लेकिन यहाँ पर जब भाती बन के आया जाता है ना तो एक अलग ही फीलिंग होती है। और हम मामा के पक्ष की तरफ से हैं, दीदी भी बहुत खुश हैं कि सारा परिवार आया है, सभी लोग इकट्ठे हुए हैं। हम लोग रामपुर से गए हैं और ये जो ससुराल पक्ष के लोग हैं ये सभी वहाँ से आए हुए हैं। ये बिजनौर की यूपी की एक विशेष रस्म है शादी की, बहुत ही विशेष है। इसी से शुरुआत होती है शादी समारोह की। आज रात में ही शादी रहेगी और उससे पहले लगभग तीन बजे दो बजे ये एक तरह से जो कहना चाहिए कि मतलब बहुत ही मेन वो है संस्कार है, एक तरह का संस्कार कहा जा सकता है इसे और एक रिवाज भी कहा जा सकता है इसे। ये एक रिवाज है जो हर घर में निभाया ही जाता है। इसमें मेरी देवरानियाँ भी हैं, परिवार की लड़कियाँ हैं, एक एक करके सभी आ रही हैं, सभी से आप मिल लीजिएगा। ये मेरी जेठानी है जो सर पे पल्लू ले रही हैं। तो सर पे पल्लू रख के क्या होता है कि स्वागत सा होता है एक तरह से ना, सामने वाले का सम्मान का किया जाता है। तो वो सर पे पल्लू लेना पहले भूल गई थी। और बच्चे भी बड़े शौक से आरती उतरवा रहे हैं, बुआ हमारी भी आरती उतारो, हमारी भी आरती उतारो। तो भाई मैं आपको डिटेल में बता चुकी हूँ कि ये कौन सा फंक्शन है। ये भातियों का विशेष फंक्शन है जिसमें भात भरना बोला जाता है। इसके बहुत सुंदर सुंदर गाने भी सभी गा रही हैं, उधर के पक्ष से भी गाए जाते हैं और इधर के पक्ष से भी गाए जाते हैं, दोनों पक्षों से गाए जाते हैं गाने। और मतलब गीतों में ही एक इतना सुंदर सार छुपा हुआ होता है। मैंने आपके साथ में शॉर्ट वीडियो भी शेयर की हैं और मनुष्य तो बहुत खुश है। मनुष्य ने शायद पहली बार ही ऐसे आरती उतरवाई है बुआ से अपनी। ये जिठानी है हमारी, इनका भी चैनल है जो इस समय आरती उतरवा रही हैं, इनका भी चैनल है, दीपा म्यूज़िक करके चैनल है, आप सभी उनको ज्वाइन कीजिएगा। और भाई पूरा परिवार गया हुआ है, जेठानियाँ भी गई हुई हैं, बच्चे भी गए हुए हैं। <laughs> मैं कितनी बार बताऊंगी, आप कहेंगे बोर कर रही है हमें। ये हमारी चाची सास भी गई हुई हैं, तो सभी लोग गए हुए हैं और खुशी खुशी सभी आरती उतरवा रहे हैं। और भाई स्वागत सत्कार में कोई कमी नहीं थी, बहुत अच्छे से स्वागत किया है हमारी दीदी ने, उनके परिवार वालों ने हम सबका बहुत ही अच्छा वेलकम किया है, बहुत ही सुंदर वेलकम हुआ है। हम सभी बहुत खुशी खुशी गए हैं। और देखिए लाइन लगा के खड़े हुए हैं भाई, जल्दी एक उतरता है तो दूसरा पहुंच जाता है, एक उतरता है चौकी से तो फिर दूसरा पहुंच जाता है बंदा। और सभी बहुत खुश हैं, अपनी अपनी इच्छा अनुसार जिसको भी जितना भी देना है वो एक तरह से दान दे रहे हैं। उनका मतलब एक तरह से कहना चाहिए कि भाइयों की भतीजों की तरफ से शादी में सहयोग के तौर पे जो दिया जाता है उसको भात भरना बोला जाता है। <clears throat> तो आप सभी के यहाँ किस तरह से मनाया जाता है आप कमेंट करके ज़रूर बताने वाले हैं। मैं आप सभी का वेट करूँगी। मैं <laughs> वहाँ से कुछ बोल रही हूँ। <laughs> अब आर्यन फिर आर्यन दोबारा से आया है ना, आर्यन दोबारा से आ चुका है बुआ से आरती करवाने के लिए। तो कितनी भी बार जा सकते हैं, वैसे तो एक बार जा सकते हैं, दो बार जा सकते हैं, अगर दोबारा से देने का कुछ मन है तो दोबारा से दे सकते हैं। और हम भाई भाती बन के गए हैं तो आप सबके साथ हमने शेयर किया है। आर्यन कह रहा है लाइक कर दीजिएगा, तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये जो हैं हमारे जेठ हैं और ये हमारी नंद हैं और सभी को बता चुकी हूँ मैं, वैसे आप सभी पहले भी वीडियो में देख चुके होंगे, पिछली वीडियो में भी सबको देख चुके होंगे और आगे भी देखेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत अच्छे अच्छे आने वाले हैं। बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सभी लोग बहुत एंजॉय कर रहे हैं, आप सब भी एंजॉय कीजिए।
तो अपना खाना आ चुका है यहाँ पे, खाना चलता है, खाना खाने के बाद मिलते हैं। बहुत शोर हो रहा है यहाँ पे, हेलो बोल रहे हैं। हेलो देखा होगा पहले, नहीं देखा मैंने वाला व्लॉग ही नहीं डाला था लाइव पे।
देखा तो होगा, पर अभी आर्यन खा रहा है। आर्यन क्या खा रहा तू? चावल और चावल दाल खा रहा है।
चावल दाल खाते हैं बस।
बताओ, शादी में भी बेचारा चावल दाल खा रहा है। आप सब भी खाना खाने खा के जाना।
और इन्हें लाइव में देखा होगा जो मैंने लाइव करी थी, नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे देख लेना।
और क्या।
अच्छा वीडियो चलती देख के सब शांत क्यों हो जाओ।
बुआ की बनाए पौने कहती मेरी वीडियो नहीं बनाई उसने।
आपकी वीडियो नहीं बनी थी पिछली बार, अब आपकी बनेगी।
मैं कह दो नाराज़ हूँ मैं। नाराज़ हूँ मैं मेरी वीडियो नहीं बनाई।
अब ना हूँ नाराज़, अब खुश हूँ, भतीजा आया, अब नाराज़ हो रही।
दे यूँ कह रही मेरी वीडियो नहीं बनाई। मैं दीदी वो वो मैंने कहा इससे नहीं बनाता सब मना करा है।
और यहाँ पे हम फुल मस्ती करते हुए देख रहे हो क्या स्लोमो बनाया है, क्या ही अलग नेक्स्ट लेवल थिंग करी है मैंने। तो ठीक है, मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, good night, good morning, जो कहना चाहो बाय बाय एंड जय हिंद। आपको पूरे गांव में आपको घुमाया जा रहा है पैदल।